Hello everyone, welcome to Wifi Education. आज है 27 जून 2020। 27 जून 2020 के Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज बनते होंगे सारे के सारे हम इस वीडियो के माध्यम से डिटेल में कवर करेंगे। आपको इस वीडियो को पूरे ध्यान से स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जो देखना है और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना है ताकि जो भी स्टूडेंट्स किसी भी सरकारी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं उनके पास ये वीडियो पहुंच सके। ये वीडियो सीरीज़ बाइलिंगुअल रहती है, यानी कि जो क्वेश्चंस की लैंग्वेज होगी वो इंग्लिश होगी और जो एक्सप्लेनेशन होगी वो हिंदी में होगी। आप अपने कंफर्ट के हिसाब से समझ सकते हो। लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपने मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है। अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हो तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल Wifi Education से डाउनलोड कर सकते हो। सो अब ज़्यादा विलंब ना करते हुए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, International Day in support of victims and torture is observed on which date every year. यानी International Day in support of victims and torture किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है हर साल? ये डे हर साल मनाया जाता है 26 जून को। इसलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन, 26 जून को हर साल ऑब्जर्व किया जाता है International Day in support of victims and torture. इसीलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन 26 जून। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए, इसको सेलिब्रेट करना स्टार्ट करवाया था यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने। इसकी जो मीटिंग हुई थी वो हुई थी 12 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को। 12 दिसंबर 1997 को इनकी एक मीटिंग हुई थी जिसमें इनके द्वारा डिसाइड किया गया था कि 26 जून को हर साल ऑब्जर्व किया जाएगा International Day in support of victims and torture. तब से लेकर हर साल ऑब्जर्व किया जाता है 26 जून को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, second number question, International Day against drug abuse and illicit trafficking is observed on which date every year. यानी International Day against drug abuse and illicit trafficking ये डे हर साल किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? ये डे भी मनाया जाता है हर साल 26 जून को। इसी राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन, 26 जून को ही मनाया जाता है International Day against drug abuse and illicit trafficking. इसलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन 26 जून। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए जो 2020 के लिए इसका जो थीम रखा गया है वो भी आप याद रखिए, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। Better knowledge, better knowledge for better care, for better care ये रखा गया है थीम 2020 ईयर के लिए International Day against drug abuse and illicit trafficking day का, जो हर साल सेलिब्रेट किया जाता है 26 जून को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थर्ड नंबर क्वेश्चन, किसके द्वारा एक मोबाइल ऐप लॉन्च की गई है ई ब्लड सर्विसेज? इसको डेवलप किया है इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी के द्वारा। इसको वीडियो कॉन्फ्रेंस माध्यम से लॉन्च किया है। किस मिनिस्टर ने लॉन्च किया है? इसको लॉन्च किया है हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर हर्षवर्धन ने। इसीलिए आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का A option, doctor Harshvardhan health minister के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। इसका नाम है e blood services mobile app. इसीलिए आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन डॉक्टर हर्षवर्धन। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए, यहाँ पर बात आई है रेड क्रॉस सोसाइटी की, आप ये भी याद रखिए वर्ल्ड रेड क्रॉस डे जो है ये हर साल किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? ये हर साल मनाया जाता है 8 मई को। चाहे आपसे पूछा जाए वर्ल्ड रेड क्रॉस डे, चाहे आपसे पूछा जाए वर्ल्ड रेड क्रिसेंट डे, बात एक ही है, ये मनाया जाता है 8 मई को। इसके अलावा या आप ये भी याद रखिए, यहाँ पर बात आई है ब्लड की, आप ये भी याद रखिए जो वर्ल्ड ब्लड डोनर डे है ये हर साल मनाया जाता है 14 जून को। 14 जून को सेलिब्रेट किया जाता है ब्लड, ब्लड डोनर डे, ये भी आप याद रखिए 14 जून। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फोर्थ नंबर क्वेश्चन, तामोनाश घोष जो है इनकी मृत्यु हुई है जून 2020 में, ये कौन सी फील्ड से एसोसिएट थे? ये एसोसिएट थे पॉलिटिक्स से। इसी राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन, पॉलिटिक्स से एसोसिएट थे तामोनाश घोष, इनकी मृत्यु हुई है रिसेंटली, इसीलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन पॉलिटिक्स। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए ये वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते थे और इनकी जो पार्टी थी वो थी तृणमूल कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस पार्टी से बिलोंग करते थे और 3 बार ये एमएलए रह चुके थे वेस्ट बंगाल से तृणमूल कांग्रेस के, ये भी आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फिफ्थ नंबर क्वेश्चन, कौन सी स्टेट है जिसके द्वारा सिक्योर किया गया है एक पहला प्राइज ई पंचायत पुरस्कार 2020? इसको दिया है यूनियन मिनिस्टर ऑफ पंचायती राज ने। ये किसे दिया गया है? ये जीता है हिमाचल प्रदेश ने। इसीलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का ऑप्शन हिमाचल प्रदेश के द्वारा सिक्योर किया गया है ई पंचायत पुरस्कार 2020। इसीलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का ऑप्शन हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश के जो सीएम है वो है जयराम ठाकुर, जयराम ठाकुर और गवर्नर है बंदारू दत्तात्रेय, बंदारू दत्तात्रेय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सिक्स नंबर क्वेश्चन, किसके द्वारा रिसीव किया गया है Vithabai Narayan Gaonkar life time achievement award by the Maharashtra government? यानी किसके द्वारा रिसीव किया गया है Vithabai Narayan Gaonkar life time achievement award? ये महाराष्ट्र गवर्नमेंट देती है, हर साल देती है। ये किसे दिया गया है 2020 ईयर के लिए? ये दिया गया है गुलाब बाई संगम नारेकर को। इसी राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन, गुलाब बाई संगम नारेकर को दिया गया है ये अवार्ड, जिसका नाम है Vithabai Narayan Gaonkar life time achievement award, ये दिया है महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने। इसलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन गुलाब बाई संगम नेरकर। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए एक अवार्ड है जिसका नाम है अन्ना साहेब किर्लोस्कर। अन्ना साहेब किर्लोस्कर अवार्ड जो है ये दिया जाएगा मधुवंती दांडेकर को। मधुवंती दांडेकर को ये अवार्ड दिया जाएगा जिसका नाम है अन्ना साहेब किर्लोस्कर अवार्ड। ये भी आपसे पूछा जा सकता है, ये भी आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, seventh number question, which of the following has postponed the C TET examination? यानी एक एग्जामिनेशन होना था जिसका नाम है C TET, central teachers eligibility test examination होना था, ये होना था 5 जुलाई 2020 को। इसको अब पोस्टपोन किया गया है ड्यू टू कोरोना वायरस। इसको कंडक्ट किसके द्वारा किया जाना था?
इसको कंडक्ट करवाएगा सीबीएसई। इसी राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सीबीएसई के द्वारा इसको पोस्टपोन किया गया है, जिसका नाम है सी टेट एग्जाम। इसीलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का ये ऑप्शन सीबीएसई। सीबीएसई स्टैंड करता है central board of secondary education. इसके अलावा आप ये भी याद रखिए सीबीएसई के जो चेयरमैन हैं उनका नाम है मनोज मनोज आहूजा। मनोज आहूजा जो हैं ये है करंट टाइम में सीबीएसई के chairman central board of secondary education के। इनको इनके द्वारा रिप्लेस किया गया था, रिसेंटली अपॉइंट किया गया था, इनको द्वारा रिप्लेस किया गया था अनीता करवाल को। अनीता करवाल को रिप्लेस किया था मनोज आहूजा ने। इसीलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का ये ऑप्शन सीबीएसई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, eighth number question, who has been nominated for the jury committee special award for his overall qualitative performance and individual efforts, यानी किसको नॉमिनेट किया गया है for the jury community special award के लिए for his qualitative performance and individual efforts, यानी ओवरऑल क्वालिटेटिव परफॉर्मेंस और इंडिविजुअल एफर्ट्स के लिए इनको एक अवार्ड दिया जाएगा। ये किसे दिया जाएगा? इस अवार्ड का नाम है ज्यूरी कमेटी स्पेशल अवार्ड। ये किसे दिया जाएगा? ये 2020 में ये अवार्ड दिया जाएगा राम मोहन नायडू को। इसीलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन, राम मोहन नायडू को ये अवार्ड दिया जाएगा, जिसका नाम है ज्यूरी कमेटी स्पेशल अवार्ड। इसीलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का C option Ram Mohan Naidu. Next question देखिए, ninth number question, international monetary fund जो है इनके द्वारा ग्लोबल जो ग्रोथ है वो कितने परसेंट प्रोजेक्ट की गई है 2020 ईयर के लिए? इनके द्वारा जो ग्रोथ प्रोजेक्ट की गई है वो की गई है 4.9%। इसलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन 4.9%। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का जो हेडक्वार्टर है वो है वॉशिंगटन डीसी में। वॉशिंगटन डीसी में ही हेडक्वार्टर है वर्ल्ड बैंक का, ये भी आप याद रखिए। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की जो चीफ हैं यानी एमडी हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर, वो हैं क्रिस्टालिना जॉर्जिवा, क्रिस्टालिना जॉर्जिवा। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है इसकी जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है जिसके द्वारा इसको बनाया गया था उसका नाम काफ़ी पूछते हैं एग्जाम में, ये है यूनाइटेड नेशंस। यूनाइटेड नेशंस के जो चीफ हैं वो हैं एंटोनियो गुटेरस। एंटोनियो गुटेरस हैं director general of United Nations. इसके अलावा आप ये भी याद रखिए जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है ये बना था दिसंबर 1945 को, दिसंबर 1945 को बना था इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। इसका हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, tenth number question, which of the following has appointed Sanjay Mahajan as its new MD in June 2020, यानी किसके लिए अपॉइंट किया गया है as the new MD Sanjay Mahajan को जून 2020 में? ये अपॉइंट किया गया है रिसेंटली कैरियर मीडिया इंडिया के लिए। इसीलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का ये ऑप्शन कैरियर मीडिया इंडिया के लिए न्यू एमडी बने हैं संजय महाजन। इसीलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का ये option career media India. Next question देखिए, ग्यारह number question, The sector 50 metro station of Aqua line would be dedicated to the transgender community. What is the new name of this station? यानी सेक्टर 50 मेट्रो स्टेशन जो है ये एक एक्वा लाइन है, इसको रिसेंटली ट्रांसजेंडर कम्युनिटी को डेडिकेट किया गया है। इसका जो न्यू नेम है वो क्या रखा गया है? इसका जो न्यू नेम रखा गया है वो रखा गया है रेनबो। इसी राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन। इस न्यू स्टेशन का नाम रखा गया है रेनबो। ये स्पेशली ट्रांसजेंडर को डेडिकेटेड होगा, ये ट्रांसजेंडर कम्युनिटी जो होता है उसके लिए डेडिकेटेड होगा ये स्टेशन। इसी राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन रेनबो। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए ये जो स्टेशन है ये ग्रेटर नोएडा लाइन पर पड़ता है जिसका नाम है सेक्टर 50 मेट्रो स्टेशन। यानी ग्रेटर नोएडा लाइन जो है उस पर पड़ता है ये स्टेशन जिसका नाम है सेक्टर 50 मेट्रो स्टेशन। इसको एक नेम दिया गया है rainbow, specially for transgender community. इसी राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का C option rainbow. Next question देखिए 12 नंबर क्वेश्चन। छत्तीसगढ़ की जो गवर्नमेंट है इनके द्वारा एक, अ, सॉलिड वेस्ट प्रोसेसिंग प्लांट लगाया जाएगा। सबसे बड़ा ये प्लांट होगा छत्तीसगढ़ का। ये कहाँ पर किया गया है इनॉग्रेट, किस सिटी में किया गया है इनॉग्रेट? इसको रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया है रायपुर में। इसी राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन, रायपुर में इसको इनॉग्रेट किया गया है। ये छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा सॉलिड वेस्ट प्रोसेसिंग प्लांट होगा, इसलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन रायपुर। छत्तीसगढ़ की जो कैपिटल है वो है रायपुर और जो सीएम है वो है भूपेश बघेल और जो गवर्नर है उनका नाम भी याद रखिए अनुसुईया उइके। अनुसुईया उइके हैं गवर्नर ऑफ छत्तीसगढ़। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए इस biggest solid waste processing plant की जो कैपेसिटी होगी वो होगी डेली की 500 टन की, यानी 500 टन गार्बेज जो है कूड़ा है इसको ख़त्म करने की इसकी कैपेसिटी होगी। ये छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा सॉलिड वेस्ट प्रोसेसिंग प्लांट होगा रायपुर में। इसकी जो कैपेसिटी होगी वो होगी 500 टन डेली की कैपेसिटी होगी, डेली को ख़त्म करने के लिए जो कूड़ा करकट होता है, जो गार्बेज होता है। इसी राइट आंसर है हमारे इस क्वेश्चन का A option Raipur. Next question देखिए thirteenth number question, which state has appointed senior bureaucrat Sanjay Kumar as the new chief secretary? यानी किस स्टेट के लिए अपॉइंट किया गया है सीनियर ब्यूरोक्रेट को as the Sanjay Kumar as the new chief secretary? यानी किस स्टेट के द्वारा अपॉइंट किया गया है संजय कुमार को न्यू चीफ सेक्रेटरी? ये बने हैं महाराष्ट्र के लिए न्यू चीफ सेक्रेटरी। इसी राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का ई ऑप्शन, महाराष्ट्र के न्यू चीफ सेक्रेटरी बने हैं संजय कुमार। इसीलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का ई ऑप्शन महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की जो कैपिटल है वो है मुंबई। सीएम है उद्धव ठाकरे, उद्धव ठाकरे और गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी, भगत सिंह कोश्यारी ये हैं गवर्नर ऑफ महाराष्ट्र।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए fourteen number question, which of the following books has been launched by Karan Puri in June 2020? यानी कौन सी बुक लॉन्च की गई है करण पुरी के द्वारा जून 2020 में? इनके द्वारा जो बुक लॉन्च की गई है वो है हैश मी टू। इसीलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का B option, hash me too book को लॉन्च किया रिसेंटली करण पुरी ने। ये इंडिया के काफ़ी फेमस ऑथर हैं जिनका नाम है करण पुरी। इसीलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का B option hash me too. ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी न किसी एग्जाम में ये क्वेश्चन आप जरूर देखोगे। नाम याद रखिए करण पुरी, इनके द्वारा इस बुक को लॉन्च किया गया है मी टू को। इसीलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का hash me too. Next question देखिए 15 number question, for the first time in India an aviation weather monitoring system has been installed at which airport at both ends of the runway? यानी फर्स्ट टाइम इंडिया में एक, अ, एविएशन वेदर मॉनिटरिंग सिस्टम लगाया गया है। ये कौन से एयरपोर्ट पर लगाया गया है, इंस्टॉल किया गया है? बोथ एंड्स पर, यानी दोनों एंड्स पर लगेगा, जो भी पाथ होगा रनवे का दोनों पाथ पर लगेगा ये एविएशन वेदर मॉनिटरिंग सिस्टम। ये कौन से एयरपोर्ट पर लगाया गया है? ये इंडिया का पहला होगा, इसको लगाया गया है बेंगलोर एयरपोर्ट पर। इसीलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन, बेंगलोर एयरपोर्ट पर लगाया गया है। ये इंडिया का पहला होगा जिस पर ये एविएशन वेदर मॉनिटरिंग सिस्टम को इंस्टॉल किया जाएगा। इसीलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन बेंगलोर एयरपोर्ट। ये क्वेश्चन है आप सभी के लिए, जिसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। Question for all of you, which bank has announced the launch of know your customer KYC verification process through video interaction? यानी कौन सा बैंक है जिसके द्वारा अनाउंस किया गया है, यानी कि इन्हों-, इनके द्वारा लॉन्च किया गया है नो योर कस्टमर, यानी केवाईसी वेरिफिकेशन का जो प्रोसेस है वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से ये पूरा करवाया जाएगा केवाईसी का प्रोसेस। ये कौन सा बैंक है जिसके द्वारा ये अनाउंसमेंट की गई है? आपके ऑप्शन है Karnataka bank, ICICI bank, state bank of India, Punjab national bank या फिर नन ऑफ दीज। आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कौन सा बैंक है जिसके द्वारा केवाईसी जो है इसका प्रोसेस सारा का सारा वीडियो इंटरेक्शन के माध्यम से पूरा करवाने की घोषणा की गई है, लॉन्च किया गया है, किस बैंक के द्वारा किया गया है? आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। सो ये थे best MCQs Current Affairs के 27 जून 2020 के, जो हमने काफ़ी डिटेल में कवर करने की कोशिश की है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और, और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि इस तरह की जो डिटेल में वीडियोस होती हैं वो सबसे पहले हमारे चैनल Wifi Education पर आपको सबसे पहले अवेलेबल करवाई जाते हैं सुबह 5 बजे। इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह की जो डिटेल में वीडियोज़ होती हैं उनको आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाएँ। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हो तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल Wifi Education से डाउनलोड कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अदरवाइज आप Wifi Education के नाम से सर्च भी कर सकते हो, उसको ज्वाइन कर लेना है। डेली बेसिस पर जो भी पीडीएफ होती हैं वहाँ पर पोस्ट की जाती हैं डेली बेसिस पर, इसको भी जरूर ज्वाइन कीजिए। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for watching, take care, good bye, God bless you all, keep supporting Wifi Education.